दोस्तों, अगर आप अपने चेहरे के दाग धब्बों को ख़त्म करना चाहते हैं और चेहरे को खूबसूरत गोरा बनाना चाहते हैं और वो भी कम पैसे में, तो इस वीडियो को पूरा देखना। दोस्तों, आज का जो ये नुस्खा है, ये नुस्खा आपके चेहरे के सारे दाग धब्बों को ख़त्म करेगा, झाइयों को ख़त्म करेगा, पिंपल्स को ख़त्म करेगा। आपके चेहरे पर कोई भी यानी त्वचा से कोई भी जुड़ी प्रॉब्लम है, यानी डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है, तो वो भी आपकी ख़त्म होगी। त्वचा को टाइट करेगा, ब्राइट करेगा, ये मेरा नुस्खा। तो दोस्तों, यहाँ पे नुस्खा तैयार करने के लिए आपको लेना होगा हल्दी पाउडर। यहाँ पे मैंने आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ले लिया है। हल्दी पाउडर में दोस्तों क्या होता है, एंटीबायोटिक गुण, और ये हल्दी पाउडर क्या करता है, आपके चेहरे पर धूल मिट्टी गंदगी से जो बैक्टीरिया हो जाते हैं उनको भी रिमूव करता है और साथ ही साथ ये हल्दी पाउडर चेहरे को ब्राइटनेस बढ़ाता है। अब इसके बाद में हम दूसरी सामग्री लेंगे, ये है दोस्तों कोलगेट का पेस्ट यानी टूथपेस्ट आपको लेना है। तो यहाँ पे मैंने व्हाइट वाला लिया है, आपको व्हाइट वाला ही लेना है। ये जो पेस्ट है आपकी त्वचा को ठंडक देगा और आपकी त्वचा पे बिल्कुल ब्लीच की तरीके से काम करेगा टूथपेस्ट, ठीक है ना दोस्तों। और आपके चेहरे की जो त्वचा है उसको टाइट भी करेगा, ब्राइट भी करेगा। और मैं आपको बता दूं, आपकी जो डेड स्किन है उसको भी ये रिमूव करेगा। अब इसके बाद में इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से करेंगे मिक्स। अब इसके बाद दोस्तों हमें क्या लेना है, लेमन यानी कि नींबू। नींबू में दोस्तों क्या होता है, साइट्रिक एसिड, और ये नींबू क्या करेगा, ये आपके रोम छिद्रों को डीपली जा करके क्लीन करेगा, जिससे कि आपकी त्वचा शुद्ध ताज़ी हवा लेगी और आपकी त्वचा पर ब्राइटनेस आएगा। आपके चेहरे पर क्या होगा, ये हर तरीके के दाग धब्बों को ख़त्म करेगा, डार्क सर्कल की प्रॉब्लम को भी ख़त्म करेगा। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर मैंने एक चम्मच नींबू का जूस इसमें डाल दिया है और इसके बीजों को हम हटा देंगे। अब इसके बाद में हमें क्या करना है, हमें इन सब चीज़ों को मिला देना है। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक कर देना और दोस्तों मैं शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप न्यू हैं। तो यहाँ पे इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर दे रहे हैं। दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखना, मैं आपको बताऊंगी कि इसे आप कितनी बार यूज करेंगे। तो अब इसके बाद में इसमें हमें डालना है Shampoo. यहाँ पे मैंने लिया है क्लिनिक प्लस Shampoo. आप जो भी Shampoo यूज करते हो अपने घर पर वो ही Shampoo आप ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, करीबन एक चम्मच भर करके इसमें हम डाल देंगे Shampoo. तो इसमें मैंने करीबन एक चम्मच Shampoo डाल दिया है और अब इसके बाद में हमें क्या करना है, अच्छे से करना है मिक्स। दोस्तों Shampoo क्या करेगा, आपके त्वचा से धूल मिट्टी गंदगी को ख़त्म करेगा। जो धूल मिट्टी जम जाती है, परत सी जम जाती है, उसको ये निकालेगा और त्वचा में चमक लाएगा। तो यहाँ पर लगभग जो ये नुस्खा है बनकर के बिल्कुल तैयार हो चुका है। और अब आपको इसे कितनी बार लगाना है हफ्ते में, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी, और कितनी देर तक लगाना है। तो चलिए अब मैं जिस तरीके से अपने हाथों में इस नुस्खे को लगा करके आपको बताऊंगी, उसी तरीके से आप अपने चेहरे पर, गर्दन पर आप इसे लगा सकते हैं। आप चाहें तो इसे अपने हाथ पैरों पे भी लगा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे आपको करना क्या है, इस पेस्ट को ले लेना है और लेकर के आपको अपने पूरे चेहरे पर इसको लगा लेना है अपने चेहरे पर, अपने गर्दन पर आप इसे लगा लीजिए। तो चलिए मैं आपको अपने हाथों में लगा करके दिखाती हूँ। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन नुस्खा है, आप इसे ट्राई करना, आपको इसका जो रिजल्ट है एक बार में ही दिखेगा। यानी कि एक बार ही आप इस पेस्ट को यूज करेंगे और आप खुद ही देखेंगे आपके चेहरे पर गजब का निखार आ जाएगा एक बार में ही। आप खुद ही मुझे thanks बोलोगे इस नुस्खे के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पूरा पेस्ट ले लिया है, मैंने एक बार का बना करके आपको दिखाया था। तो यहाँ पे मैंने पूरा पेस्ट ले लिया है और अपने हाथों पे लगा लिया है। आपको इसी प्रोसेस से अपने चेहरे पर लगाना है और इस तरीके से पूरे में अच्छे से लगा दीजिए। और लगा करके आपको बस कुछ नहीं करना है, लगा करके आप करीबन एक मिनट के लिए बस मसाज कर देना अपने चेहरे पर, बस केवल एक मिनट के लिए, उससे ज़्यादा नहीं। अब जब आप एक मिनट के लिए मसाज कर देंगे, मसाज करने के बाद में आप क्या करेंगे, इसे करीबन 10 मिनट तक चेहरे में लगा रहने दीजिए। 10 मिनट के लिए इसे बिल्कुल छोड़ दीजिए चेहरे पर। और उसके बाद में आपको क्या करना है, सिंपल पानी से अपने चेहरे को, अपने गर्दन को साफ कर लेना है। इस नुस्खे को आप चाहें तो नहाने से पहले आप इसे लगा सकते हैं या दिन में किसी भी टाइम आप, आपके पास में टाइम है तब आप इसे यूज कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप इसे हफ्ते में 2 से 3 बार यूज करते रहे इस नुस्खे को, तो आप देखना आपके चेहरे पर इतना निखार आएगा, इतना ग्लो आएगा कि आपके जो पड़ोसी हैं वो भी आपसे पूछेंगे क्या लगाती हो। और ये जो नुस्खा है जेंट्स लेडीज कोई भी लगा सकता है, नो प्रॉब्लम। तो आपको क्या करना है, मैं आपको धो के दिखाती हूँ। ये देखिए मेरे हाथों को, मैंने अपने हाथों को धोकर दिखाया। पहली बार के प्रयोग में ही आप देखिएगा कितना ब्राइटनेस है मेरे हाथों में। आप देखिए कितना चमक चमक उठाया मेरा हाथ। तो इसी तरीके से जब आप इसे, मेरे बताने से कुछ नहीं होगा, जब आप इसे ट्राई करेंगे, यूज करेंगे तो इसका रिजल्ट आप खुद ही देखोगे। आप देख सकते हैं मैं लाइव दिखा रही हूँ इसी वीडियो में। और दोस्तों इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। अब मैं आपको बता दूं, अगर आप Shampoo यूज नहीं करना चाहते हैं तो इसमें आप कोई भी फेस वॉश यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बस आप इस नुस्खे को इसी तरीके से यूज करिए और कुछ दिन तक प्रयोग करिए, आप देखना आपके चेहरे पर चमक आ जाएगी, त्वचा पर निखार आ जाएगा, त्वचा टाइट होगी, ब्राइट होगी। आपके चेहरे पर किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम है सब आपकी समाप्त हो जाएगी और आपका त्वचा पे निखार आ जाएगा, चमक आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ नई वीडियो से नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।